सो हे गाइस, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप अच्छे होंगे। दोस्तों, आखिर आपका NDA 2 का एडमिट कार्ड कब आने वाला है? और हम आपको बता दें दोस्तों, यदि आपने एनडीए फर्स्ट का एग्ज़ाम दिया था, ठीक है, तो आपका एग्ज़ाम हुआ था पिछली बार 21 अप्रैल को, ठीक है, 21 अप्रैल 2024 को आपका एग्ज़ाम हुआ था और आपके एग्ज़ाम से ठीक 9 दिन पहले आपका एनडीए का एडमिट कार्ड जारी किया गया था। एग्ज़ाम से 9 दिन पहले आपका एडमिट कार्ड आया था। और हम आपको बताएं, आज आपका एडमिट कार्ड आने की पूरे में से पूरी संभावना है, क्योंकि 1 सितंबर को आपका एग्ज़ाम होने वाला है। ऑलमोस्ट देखा जाए तो 10 दिन बचे हैं आपके एग्ज़ाम के, तो आज आपका एडमिट कार्ड आ सकता है मे बी, ठीक है, क्योंकि 9 या 10 दिन पहले आपका एडमिट कार्ड जारी किया जाता है यूपीएससी की तरफ से। तो कमर कस लो दोस्तों, आज आपका एडमिट कार्ड कभी भी आ सकता है और शाम के वक्त दोस्तों आपका एडमिट कार्ड हमें जारी देखने को मिलेगा। और कहां पर आपका एडमिट कार्ड आएगा, किस प्रकार आपको डाउनलोड करना होगा, सबसे पहले अपडेट हम आपको देने वाले हैं। बस आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और हमने आपके लिए टेलीग्राम ग्रुप बना दिया है, लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, नहीं तो टेलीग्राम पर जाना, सर्च कर लेना Gee Study, आपके सामने अकाउंट आ जाएगा, ज्वाइन कर लेना, ठीक है। तो आज या कल कन्फर्म आपका 100% एडमिट कार्ड आ जाएगा, ठीक है। और पूरी उम्मीद है कि आज यूपीएससी आपका एडमिट कार्ड जारी करने वाली है, ठीक है, रिलीज़ कर देगी शाम के 4 या 5 बजे के आसपास। तो आपको यूपीएससी के वेबसाइट को विजिट करके देखते रहना है। लिंक आपको दोस्तों इस वाली वेबसाइट का नीचे मिल जाएगा। इसी वेबसाइट पर दोस्तों आपका NDA 2 का एडमिट कार्ड आने वाला है। और कहाँ पर आएगा, जब आप लिंक पर क्लिक करोगे इस तरह की वेबसाइट आपके सामने ओपन हो जाएगा। फिर क्या करना होगा, नीचे जाना होगा। नीचे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर कॉलम बना जाएगा, जब आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा, ठीक है, रिलीज़ हो जाएगा डाउनलोड एडमिट कार्ड। जैसे कि आपका सामने दिख रहा है कि डाउनलोड नोटिफिकेशन, इस तरह का दोस्तों आपको अपडेट देखने को मिलेगा, ठीक है। कॉलम बना जाएगा डाउनलोड एडमिट कार्ड का, उस पर क्लिक करके अपना डाउनलोड एडमिट कार्ड कर लेना, ठीक है। और जब आ जाएगा तो सबसे पहले हम आपको बताएंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आज आपका एडमिट कार्ड आने की पूरी संभावना है, क्योंकि पिछली बार 9 या 10 दिन पहले आपका एडमिट कार्ड आया था, 21 अप्रैल को एग्जाम हुआ था। और एडमिट कार्ड दोस्तों कब जारी किया गया था हम आपको बता दें दोस्तों, एडमिट कार्ड आया था आपका 12 अप्रैल को, ठीक है, तकरीबन 9 दिन पहले आपका एडमिट कार्ड आया था पिछली बार, जो हम आपको बता रहे हैं अपनी तरफ से नहीं बता रहे हैं। तो आज या कल तक आपका 100% एडमिट कार्ड आ जाएगा, ठीक है। तो आज भी आ सकता है, नहीं तो कल तो कन्फर्म 100% आपका एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा यूपीएससी की तरफ से। परेशान मत होइए, 1 सितंबर को आपका एग्ज़ाम है, अपने एग्ज़ाम की तैयारी कीजिए, ठीक है। बाकी कोई भी अपडेट आएगा हम आपको बताते रहेंगे, पल पल की जानकारी देते रहेंगे। पिछली बार दोस्तों 9 दिन पहले आपका एडमिट कार्ड आया था और इस बार क्या पता 10 दिन पहले आपका एडमिट कार्ड आ जाए, ठीक है। ऑलमोस्ट देखा जाए तो 9 या 10 दिन पहले आपका एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा। तो आज आपका एडमिट कार्ड आने की पूरी में से पूरी उम्मीद है। और शाम को 4 या पाँच बजे के आसपास, ठीक है। आप यूपीएससी की वेबसाइट को विजिट करके देखते रहना, चार या पाँच बजे के तकरीबन आपका एडमिट कार्ड आएगा और इसी वेबसाइट पर आपका एडमिट कार्ड आएगा, कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। जब आएगा तो सबसे पहले अपडेट हम आपको दे देंगे। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन जरूर कर लेना, लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, Gee Study के नाम से टेलीग्राम ग्रुप है। सबसे पहले अपडेट हम आपको देते रहते हैं, तो ज्वाइन कर लो, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना। सबसे पहले वीडियो बना देंगे किस प्रकार आपको डाउनलोड करना होगा, ठीक है। तो कमर कस लीजिए, तैयारी करते रहिए, कोई भी अपडेट आएगा बाकी हम आपको बताएंगे। फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही था। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, शेयर कर देना। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। आप तैयारी करते रहो, अपना ख्याल रखो। जय हिंद, जय भारत।